नमस्कार मित्रों, आप सुन रहे हैं उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय का सामुदायिक रेडियो Hello Haldwani. 91.2 FM पर आप इसे सुन रहे हैं और मैं हूँ डॉक्टर कैलाश चंद्र भट्ट, उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय के मानविकी शिक्षा विभाग, संस्कृत विभाग से आपके बीच में मैं लेकर आया हूँ आज एम ए एस एल 505 जो बुक आपके एम ए द्वितीय सेमेस्टर में लगी हुई है, उसका नाम है वेद एवं निरुक्त। तो आज हम लोग वेद एवं निरुक्त जो हमारी पुस्तक है उसके विषय में हम लोग चर्चा करेंगे और उसमें प्रथम इकाई के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे, जिसमें कि उपनिषदों के बारे में कहा गया है। आइए उपनिषदों को समझने से पहले, ये उपनिषद क्या हैं इनको जानने से पहले तो सबसे पहले हमको वेद के बारे में समझना पड़ेगा कि वेद क्या चीज हैं, वेदों का प्रागट्य कैसे हुआ। तो संस्कृत में कहते हैं कि वेद जो शब्द है विद सत्तायाम, विद धातु से विद विचारणे अथवा विद ज्ञाने अथवा विद सत्तायाम अथवा विद लाभे धातु से बना हुआ है। विद सत्तायाम अर्थात होने के अर्थ में यह है और विद ज्ञाने अर्थात ज्ञान के अर्थ में यह वेद शब्द है और विद विचारणे रुधादिगणी धातु के अंतर्गत विद विचारणे अर्थात विचार करने अर्थ में है और विद लाभे तुदादिगणी धातुओं के अंतर्गत विद लाभे लाभ अर्थ में वेद को लिया गया है। और जो यह वेद है यह ज्ञान राशि का एक संग्रह है, ज्ञान राशि का एक भंडार है। अस्माकम वेदाः प्राणभूताः यथा च उक्तम। वेद हमारे जो हैं प्राणभूत हैं, वेद हमारे लिए प्राणों की तरह से हैं। और कहा भी गया है कि बिना वेदम बिना गीताम बिना रामायणी कथाम बिना कवि कालिदासम भारतम भारतम नहीं। बिना वेदम, बिना वेद के और बिना गीता के, गीता ज्ञान के बिना और बिना रामायण की कथा के बिना और बिना कवि कालिदास के भारत की कल्पना भी नहीं की जा सकती। और सच ही कहा है कि बिना वेद के बिना भारत भारत हो ही नहीं सकता, भारत कैसे हो सकता। और बिना गीता के बिना, गीता का जो, का जो उच्च कोटि का ज्ञान है उस ज्ञान के बिना भी भारत एक प्रकार से अधूरा ही है विद्वानों के मतानुसार। और रामायण की कथा के बिना भी और बिना कवि कालिदासम, ये उक्ति बड़ी अच्छी लगती है कि बिना कविम कालिदासम भारतम भारतम नहीं। बिना कवि कालिदास के भारत भारत कैसे हो सकता है? क्योंकि कवि कालिदास हमारे बहुत ही प्रसिद्ध और अद्भुत शैली के कवि रहे हैं, वैदर्भी शैली के हैं, अद्भुत कवि हैं कवि कालिदास। क्योंकि कवि कालिदास के लिए पुराने समय में जब कवियों की गिनती की जाती थी तो उंगली पर सबसे पहले कालिदास को रखा जाता था। पुरा कवीनाम गणना प्रसंगे कनिष्ठिकाधिष्ठित कालिदासः अद्यापि तत्तुल्य कवेरभावात् अनामिका सार्थवती बभूव। कहा भी गया है कि पुराने समय में जब कवियों की गिनती की जाती थी तो उंगली हम लोग कनिष्ठिका पर रखते थे कि सबसे पहले कवि हैं कालिदास। उसके बाद दूसरे कवि कौन हैं? तो उनकी तुलना में, कालिदास की तुलना में अगर कोई कवि ढूंढे जाते थे तो कोई कवि मिलता ही नहीं था। और अद्यापि तत्तुल्य कबीर भाव और आज तक भी ऐसा कोई कवि नहीं मिल पाए हैं संस्कृत में कि जो कि कालिदास की बराबरी कर सकें। इसलिए दूसरी उंगली का नाम ही अनामिका पड़ गया। कनिष्ठिका के बाद दूसरी उंगली को हम लोग अनामिका बोलते हैं, क्योंकि अनामिका का अर्थ है न नामिका इति अनामिका, अर्थात जिसमें किसी का नाम आया ही नहीं, इसलिए उस उंगली का नाम ही अनामिका पड़ गया। तो इस प्रकार से बिना कवि कालिदास के भारत कैसे हो सकता है? और आचार्य मनु ने, जो मनुस्मृतिकार मनु हैं, वो तो वेदों के लिए लिखते हैं कि वेदों खिलो धर्म मूलम। जो यह वेद है हमारे समस्त धर्मों का ये मूल है। इसलिए यह समस्त धर्मों का, अर्थात धर्म का अर्थ यहाँ पर कर्तव्य आदि से है, समस्त कर्तव्यों का। मानव मात्र के जितने भी कर्तव्य हैं, उन सभी कर्तव्यों का जो मूल है वो वेद ही है। और वेद से ही हमारा जो सब कुछ ज्ञान प्रारंभ होता है, ज्ञान की जो प्रारंभिक अवस्था है वो वेद ही है और संपूर्ण जो चराचर ज्ञान है वो वेदों से ही प्रकट होता है। आचार्य सायण बहुत ही श्रेष्ठ वेदों के भाष्यकार हुए हैं और आचार्य सायण ने भी वेदों के लिए लिखा है कि इष्ट प्राप्ति, अनिष्ट परिहार हो अलौकिकम उपायम यो ग्रंथ वेदयति स वेद। इष्ट प्राप्ति ही, इष्ट की प्राप्ति अर्थात कल्याण की प्राप्ति के लिए और अनिष्ट परिहाराय, अनिष्ट के परिहार के लिए, अकल्याण के जो अमंगल है उसके परिहार के लिए जो अलौकिक उपायों को बताता है उसको हम वेद कहते हैं। उसी ग्रंथ का नाम वेद है, जो इष्ट प्राप्ति और अनिष्ट की निवृत्ति करता है उसको वेद कहते हैं। और आचार्य सायण इसके लिए और एक सुंदर सा लक्षण करते हैं वेद का कि प्रत्यक्षेणानुमित्या वा यस्तु पायो न विद्यते, एनम विन्दन्ति वेदेन तस्मात् वेदस्य वेदता। अर्थात प्रत्यक्ष उपाय से हमारे यहाँ दर्शन शास्त्र में कुछ प्रमाण बताए गए हैं। एक प्रमाण है प्रत्यक्ष प्रमाण, एक प्रमाण है अनुमान प्रमाण और दूसरा प्रमाण है शब्द प्रमाण। इस प्रकार से कई प्रमाणों की वहाँ पर दर्शन शास्त्र में चर्चा की गई है। लेकिन उनमें से जो प्रत्यक्ष प्रमाण है वो क्या है? इंद्रियार्थ सन्निकर्ष जन्य ज्ञानम प्रत्यक्षम। इंद्रिय के द्वारा देख करके और बुद्धि के द्वारा उसका परामर्श करने के बाद जो ज्ञान प्राप्त होता है, इंद्रिय और अर्थ के द्वारा, इंद्रिय के द्वारा देखना और बुद्धि के द्वारा उसको सार्थक करना, उसका अर्थ स्पष्ट करना, उस ज्ञान के द्वारा ही प्रत्यक्ष ज्ञान की प्राप्ति होती है। तो इस प्रकार से इंद्रियार्थ सन्निकर्ष जन्यम ज्ञानम से हम प्रत्यक्ष को देख सकते हैं। उसके बाद एक दूसरा है अनुमान प्रमाण। अनुमान में क्या होता है कि हम किसी चीज़ का अनुमान करते हैं। अनुमितिकरणम अनुमानम। अनुमान करना ही और अनुमान के द्वारा जैसे यत्र यत्र धूमः, तत्र तत्र वहनी। जहाँ जहाँ पर धुआँ होता है, वहाँ वहाँ पर अग्नि अवश्य होती है। तो धुएँ से हमने अग्नि का अनुमान किया। प्रत्यक्ष प्रमाण के द्वारा ज्ञान किया जाता है कुछ वस्तुओं का। कुछ वस्तुओं का अनुमान प्रमाण के द्वारा ज्ञान किया जाता है, लेकिन जहाँ पर प्रत्यक्ष भी काम न करे और जहाँ पर अनुमान भी काम न करे, वहाँ पर शब्द प्रमाण के द्वारा उसकी सिद्धि की जाती है। लेकिन वो शब्द प्रमाण कौन सा है? शब्द प्रमाण जो है वो आप्त वाक्य ही शब्द होता है। आप्त वाक्य अर्थात यथार्थ वक्ता के द्वारा कहा गया। तो वो जो शब्द प्रमाण है हमारे, वह वेद ही हैं। इसीलिए यहाँ पर कहा गया कि प्रत्यक्षेण अनुमित्या वा यस्तु पायो न विद्यते। प्रत्यक्ष प्रमाण के द्वारा या अनुमान प्रमाण के द्वारा जिसकी सिद्धि न हो पाए, उसकी सिद्धि वेद के द्वारा होती है। इसलिए यहाँ पर बहुत ही सुंदर सी बात कही गई कि यह जो वेद हैं, यह शब्द प्रमाण का भी कार्य करते हैं। जहाँ पर हमको किसी प्रकार के शब्द प्रमाण की आवश्यकता होती है, हम वहाँ पर वेद के शब्दों को उद्धृत करते हैं। वहाँ पर उसका रेफरेंस हम वेद के शब्दों के साथ में देते हैं। और वेद के बहुत सारे पर्यायवाची शब्द भी हैं। वेद को श्रुति भी कहते हैं, क्योंकि गुरु परंपरा से पहले लिखा कम जाता था और सुना ज़्यादा जाता था पूर्व काल में। जो वैदिकी पद्धति थी और जो पाठशालाओं में, गुरुकुलों में बच्चे पढ़ा करते थे तो उस समय लेखन सामग्री का अभाव था, इसलिए उस समय श्रुति परंपरा थी, सुनने की परंपरा थी, इसलिए वेदों को सुनने के कारण इनको श्रुति भी कहते हैं। कुछ लोग वेद को निगम भी कहते हैं, कुछ लोग आगम भी कहते हैं, कुछ लोग त्रयी नाम से भी इसको जानते हैं और छंदस नाम से भी इसको जाना जाता है वेद को, आमनाय नाम से भी वेद को कहा गया है और स्वाध्याय नाम से भी वेद को कहा जाता है। जैसे कि उपनिषदों में आता है कि स्वाध्यायात न प्रमदितव्यम, स्वाध्याय में प्रमाद नहीं करना चाहिए। तो वो स्वाध्याय क्या है? अर्थात वहाँ पर वेद से अर्थ लिया गया है कि वेद को पढ़ने में प्रमाद न करें। और वेद का एक बहुत प्राचीन लक्षण है, मंत्र ब्राह्मणयो वेद नाम ध्येयम। वेद किसको कहते हैं? तो यहाँ पर इन्होंने बताया मंत्र और ब्राह्मणयो वेद नाम ध्येयम। क्योंकि वेद पदेन तो संहिता ब्राह्मणम आरण्यकम उपनिषद इति चतुर्णाम ग्रंथानाम बोधो जायते भवति वा। अर्थात वेद कहने से हम किस किस चीज़ को लेंगे? ये प्रश्न उठता है कि वेद कहने से हम किसको लेंगे? तो वेद कहने से एक तो हम संहिता को लेते हैं, अर्थात मंत्र भाग को लेते हैं, वेद का जो मंत्र भाग है उसको लेते हैं, और ब्राह्मण ग्रंथ भी वेद के ही अंतर्गत आते हैं, और आरण्यक और उपनिषद ये भी ब्राह्मण ग्रंथों के अंतर्गत आ जाते हैं। तो इस प्रकार से वेद पद कहने से हमको चार चीज़ों का बोध होना चाहिए, संहिता भाग का अर्थात मंत्र भाग का, ब्राह्मण ग्रंथों का और आरण्य ग्रंथों का और उपनिषद का। इस प्रकार से चार ग्रंथों का हमको बोध होता है वेद कहने से। और यहाँ पर लक्षण में कहा गया, मंत्र ब्राह्मणयोर वेद नाम ध्येयम। जो मंत्र है, संहिता है और जो ब्राह्मण ग्रंथ हैं, उन्हीं को वेद कहा जाता है। तो इस प्रकार से हम ये कह सकते हैं कि वेद के अंतर्गत इतनी सारी चीज़ें आती हैं। तो जो हमारा उपनिषदों का मूल, जो हमारे उपनिषदों का अध्ययन है, वह भी किसके अंतर्गत आता है? वो भी हमारा वेद भाग के ही अंतर्गत आ जाता है। इसलिए इस पुस्तक का नाम वेद एवं निरुक्त है। अब आप नहीं तो ये सोचेंगे कि इसका पुस्तक का नाम तो है वेद एवं निरुक्त, लेकिन यहाँ पर पढ़ाया जा रहा है उपनिषद। तो उपनिषद क्यों पढ़ाया जा रहा है यहाँ पर? क्योंकि उपनिषद भी वेद के ही अंतर्गत आता है, वेद के ही भाग के अंतर्गत आता है। तो इस प्रकार से हमारे यहाँ चार वेद हैं, उसमें ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। इस प्रकार से ये चार वेद हैं और इनके भी फिर बहुत सारे भाग हैं, इनकी बहुत सारी शाखाएँ हैं। और वेद भाग के बाद फिर हमारे पास जो वैदिक सामग्री के रूप में उपलब्ध होता है, वो ब्राह्मण ग्रंथ होते हैं। तो यह ब्राह्मण ग्रंथ क्या है, थोड़ा इनको समझते हैं। यह जो ब्राह्मण ग्रंथ हैं, एक तो जातिवाचक शब्द होता है ब्राह्मण और एक ब्राह्मण शब्द ग्रंथवाचक होता है। तो यहाँ पर मैं जातिवाचक ब्राह्मण शब्द का प्रयोग नहीं कर रहा हूँ, बल्कि यहाँ पर मैं ग्रंथवाचक ब्राह्मण शब्द का प्रयोग कर रहा हूँ। और विशेषता यह है संस्कृत में कि जो ब्राह्मण जातिवाचक है, वो तो पुल्लिंग शब्द है ब्राह्मण। लेकिन जो ब्राह्मण शब्द ग्रंथवाची है तो ग्रंथवाची होने के कारण यह ब्राह्मण शब्द नपुंसक लिंग में प्रयोग होता है। इसलिए ब्राह्मण जो शब्द है, ब्राह्मण मूल शब्द है, मूल प्रातिपदिक है ब्राह्मण। ब्राह्मण शब्द से अण प्रत्यय करके, आदि वृद्धि करके ब्राह्मण ऐसा शब्द बनता है और उसमें सु आदि प्रत्यय लाके ब्राह्मणम इस प्रकार का शब्द बनता है। ब्राह्मणम शब्द बनता है ग्रंथवाची होने के कारण। तो इसीलिए जैसे हम सतपथ ब्राह्मणम ऐसा प्रयोग करेंगे। अगर हमको किसी ब्राह्मण ग्रंथ का नाम लेना है तो सतपथ ब्राह्मणम, ऐतरेय ब्राह्मणम ऐसे शब्द का हम लोग यहाँ पर प्रयोग करेंगे। तो ब्राह्मण ग्रंथों की क्या विशेषता है? देखिए, वेदों की विशेषता तो यह है, उसमें स्तुति आदि प्रधान है। वेद जो है स्तुति प्रधान है और विशेष रूप से जो ऋग्वेद है वो देवताओं की स्तुतियों में प्रयोग किया जाता है, स्तुति प्रधान है। उसका पहला ही सूक्त है अग्नि सूक्त, उसमें अग्नि देवता की स्तुति की गई है। जैसे उसका पहला मंत्र है, अग्निम ईडे पुरोहितम यज्ञस्य देवम ऋत्विजम होतारम रत्नधातमम। इस प्रकार से उसका पहला मंत्र है। तो अर्थात इसमें स्तुतियाँ की गई हैं। ऋग्वेद के अधिकांश भाग में ही स्तुति प्रधान है और जो यजुर्वेद है वह गद्य प्रधान है, उसमें पद्य बहुत कम मात्रा में मिलते हैं और वह गद्य प्रधान है। और सामवेद गान प्रधान है और अथर्ववेद भैषज्य प्रधान है, अर्थात उसमें आयुर्वेद का ज्ञान है, तमाम प्रकार के उसमें ज्ञान अथर्ववेद में है। लेकिन जो ब्राह्मण ग्रंथ हैं वो ब्राह्मण ग्रंथों का निर्माण ही यज्ञों की व्याख्या के लिए हुआ है। जैसे यज्ञ पूर्व काल में होते थे, अश्वमेध यज्ञ होता था, वाजपेयी यज्ञ होता था, राजसूय यज्ञ होता था, अनेक प्रकार के पाक यज्ञ होते थे, ग्रह्य यज्ञ होते थे, बहुत सारे प्रकार के जो यज्ञ थे, उन यज्ञों का विधि विधान किस प्रकार से हो, उन यज्ञों का अनुष्ठान कैसे किया जाए, यज्ञों की व्याख्या और विवरण प्रस्तुत करने वाले ग्रंथ को ही हम लोग ब्राह्मण ग्रंथ कहते हैं। तो जो यज्ञों की व्याख्या को प्रस्तुत करने वाले ग्रंथ थे, उन्हें ब्राह्मण ग्रंथ कहा जाता है। और यह ब्राह्मण ग्रंथ जो हैं, वो गद्यात्मक हैं और ब्राह्मण ग्रंथ विधि प्रधान हैं। यह जो ब्राह्मण ग्रंथ हैं, विधि प्रधान है। इसलिए इन ब्राह्मण ग्रंथों को विधि प्रधान कहा गया है। इसमें यज्ञ की विधि, यज्ञ याग आदि की विधि, यज्ञ की प्रक्रिया, किस प्रकार से कौन सा यज्ञ किया जाए, वसंत ऋतु में कौन सा यज्ञ करना चाहिए, ग्रीष्म ऋतु में कौन सा यज्ञ को करना चाहिए, इस प्रकार की जो प्रक्रिया है, विधि है, प्रणाली है, एक तरीका है तो उसको जो है यहाँ पर ब्राह्मण ग्रंथों में रखा गया। उसके बाद आते हैं आरण्य ग्रंथ। तो आरण्यक की चर्चा थोड़ी सी कर लेते हैं। यह आरण्यक जो है, अरण्य भवम आरण्यकम, अर्थात अरण्य शब्द है और इस अरण्य में अण प्रत्यय लगा और उसमें अकच प्रत्यय लगता है। व्याकरण की दृष्टि से अरण्य शब्द में अण प्रत्यय किया तो आरण्य बना, फिर उसमें अकच प्रत्यय किया तो आरण्यक ऐसा शब्द बनता है। और आरण्य और आरण्यक शब्द में के अर्थ में उतना अंतर नहीं होता है। जैसे हम उदाहरण के तौर पर ले ले, जैसे हम कहते हैं बालह, अर्थात बालक बच्चा, बालह, और उसी बाल शब्द में हम अकच प्रत्यय कर देते हैं तो बालकह बन जाता है। तो बालह और बालकह में अंतर विशेष नहीं दिखाई देता। उसी प्रकार से आरण्य शब्द में अकच प्रत्यय करते हैं तो आरण्यक बन जाता है। और आरण्यक का अर्थ होता है अरण्य भवम आरण्यकम, अर्थात अरण्य में जिसका अध्ययन अध्यापन हुआ। अरण्य कहते हैं जंगल को, जहाँ पर ऋषि मुनि लोग रहा करते थे और वहीं पर वो अपने अध्ययन अध्यापन की प्रक्रिया, जहाँ पर अध्ययन अध्यापन चलता था, जहाँ पर मनन और चिंतन चलता था, जहाँ पर शास्त्रीय चर्चा चलती थी और जहाँ आध्यात्म विवेचन आरण्यक के अंतर्गत होते हैं, जहाँ पर आध्यात्म का विवेचन होता था, इस प्रकार से आरण्यक हैं। आरण्यकों को सरहस्या कहकर भी पुकारा गया है। गोपथ ब्राह्मण में सरहस्या कहकर इस आरण्यक को बताया गया है। और आरण्यकों का जो संबंध है वो वानप्रस्थियों से होता था। और विशेष बात यहाँ पर यह है कि जो ब्राह्मण ग्रंथ हैं उनका संबंध है यज्ञ याग की प्रक्रिया से। तो जो हमारा मीमांसा दर्शन है वो यज्ञ की प्रक्रिया, विधि, प्रणाली, मंत्र, प्रयोग आदि को बताता है मीमांसा दर्शन। जो मीमांसक हैं, सबर मुनि आदि मीमांसक हैं, कुमारिल भट्ट आदि जो मीमांसक हैं, वो ब्राह्मण ग्रंथों को ही वेद भाग मानते हैं, क्योंकि उनके लिए इसका विशेष महत्व है मीमांसकों के लिए ब्राह्मण ग्रंथों का। उसी प्रकार से जो वानप्रस्थी लोग होते हैं, उन वानप्रस्थियों के लिए आरण्य ग्रंथों का विशेष महत्व है और वो लोग इन आरण्यकों का अध्ययन अध्यापन करते थे। उसके बाद आते हैं हमारे अपने मूल विषय पर हम लोग उपनिषदों पर। तो उपनिषद किसको कहते हैं, इस विषय में थोड़ी सी चर्चा करते हैं। उपनिषद शब्द का अर्थ क्या है? उपनिषद शब्दस्य अर्थः कः? तो इस विषय में कहते हैं कि उपनिषद्यते प्राप्यते ज्ञायते ब्रह्म विद्या अनया इति उपनिषद इति एका व्याख्या। अर्थात यया ब्रह्म विद्या ज्ञानम भवति सा उपनिषद। जिस ब्रह्म विद्या के द्वारा ज्ञान की प्राप्ति होती है उसको हम उपनिषद कहते हैं। जिसके द्वारा हमें ज्ञान की प्राप्ति हो जाए उसको हम उपनिषद कहते हैं। और उपनिषद शब्द जो है तीन पदों से मिलकर के बना है, उप, नि, शद और क्विप प्रत्यय इसमें फिर लगता है। तो उप उपसर्ग पूर्वक, नि उपसर्ग पूर्वक सदृली धातु से क्विप प्रत्यय करके यह बनता है। तत्र उप इत्यस्य समीपम इत्यर्थः, नि इत्यस्य निश्चयेन निष्ठापूर्वकम वा इत्यर्थः। तो जो उप है उसका अर्थ होता है समीप, क्योंकि निरुक्त के रचनाकार जो यास्काचार्य हैं, यास्काचार्य ने समस्त जो उपसर्ग हैं हमारे संस्कृत में, उन उपसर्गों का भी अर्थ बताया है। जैसे प्र, परा, अप, सम, अनु, अव, ये उपसर्ग हैं। इन उपसर्गों का भी अपने आप में कोई ना कोई अर्थ होता है। इसलिए यहाँ पर उप उपसर्ग का भी यहाँ पर अर्थ है। जैसे हम कहते हैं उप, उपकृष्णम, ऐसे बोलते हैं, उपकृष्णम बोलते हैं। उपकृष्णम का अर्थ होता है कृष्णस्य समीपम। तो उसी प्रकार से उप का अर्थ यहाँ पर है समीप। तो उपनिषद में जो उप है वह समीप अर्थ में प्रयोग किया जाता है, और जो उपनिषद में नी उपसर्ग है इसका अर्थ है निश्चयन अथवा निष्ठापूर्वक। तो इस प्रकार से इसका अर्थ हो जाएगा कि गुरोः समीपम निष्ठापूर्वकम उपविश्य यत्र ब्रह्म विद्यायाः ज्ञानम प्राप्यते सा उपनिषद। अर्थात गुरु के समीप में निष्ठापूर्वक बैठ करके जो ब्रह्म विद्या विषय ज्ञान प्राप्त किया जाता है उसी को उपनिषद कहते हैं। अब गुरु के समीप में बैठ करके बहुत प्रकार के ज्ञान प्राप्त किए जाते हैं, वो सभी उपनिषद नहीं है, बल्कि ब्रह्म विद्याया ज्ञानम प्राप्यते, ब्रह्म विद्या विषयक जो ज्ञान की प्राप्ति की जाती है उसी को उपनिषद कहते हैं। अत्र सदृली धातोः त्रयः अर्थाः प्रसिद्धाः। यहाँ पर जो सदृली धातु है इसके तीन अर्थों में इस धातु को लिया गया है। जो उपनिषद शब्द में सद धातु है इसके यहाँ पर तीन अर्थ हैं। एक है विशरणम, दूसरा है गति ही, तीसरा है अवसादम। तो एक है विशरणम। तो विसरणम शब्द से तात्पर्य किम अस्ति? विसरणम शब्द से तात्पर्य नाशः भवति, अर्थात नष्ट हो जाना। तो इसका क्या अर्थ है यहाँ पर? अर्थात जिससे संसार की मूलभूत अविद्या का नाश हो जाए। संसार की जो मूलभूत अविद्या है, एक तो विद्या है और एक अविद्या है। तो जो अविद्या है अर्थात जो अज्ञान है उसका नाश करके ज्ञान को प्रकट करने वाला यह उपनिषद है। इसलिए सद धातु का एक अर्थ विसरणम किया गया है, अर्थात अज्ञान की निवृत्ति। दूसरा अर्थ है गति। अब गति का क्या अर्थ है? गति का अर्थ है प्राप्ति ही ज्ञानम वा। तो गति का अर्थ है प्राप्ति होना, अर्थात ब्रह्म की प्राप्ति हो जाए या ब्रह्म विषयक ज्ञान हो जाए हमको, तो इस प्रकार से इसकी प्राप्ति है। तीसरा अर्थ सद धातु का यहाँ पर किया गया है अवसादनम इति शब्दस्य अर्थः शैथिल्य भावः। तो अवसादन शब्द का जो यहाँ पर अर्थ किया गया है वह है शिथिलता, शैथिल्यता। तो इसलिए यहाँ पर जो है अर्थात मनुष्य के दुख में शिथिलता आ जाए, उसके कर्म बंधन में शिथिलता आ जाए, तो इस प्रकार से यहाँ पर यह अर्थ किया गया है। और आचार्य शंकराचार्य भी इस अर्थ को करते हुए ईशावास्योपनिषद के भाष्य के आरंभ में कहते हैं, उपनिषीदति सर्वान अर्थकरम संसारम विनाशयति परम वा ब्रह्म गमयति बोधयति संसार कारणभूताम अविद्याम च शिथिलयति इति। अर्थात जो उपनिषद है वो हमारे मूलभूत जो अविद्या है उसका नाश करके ब्रह्म गमयति बोधयति, अर्थात ब्रह्म को, अर्थात उस ब्रह्म की प्राप्ति का मार्ग प्रशस्त करता है। और अविद्याम च शिथिलयति, हमारी जो अविद्या है अथवा हमारा जो दुख है, हमारा जो बंधन है, हमारा जो अज्ञान है, उसको शिथिल कर देता है, उसी को उपनिषद कहते हैं। अतः ब्राह्मण स्वरूपम तत्प्राप्ति उपायस्य जीवस्य जगतश्च वर्णनम किंच आत्मादि विषयाणां सविस्तरं वर्णनम उपनिषदि प्राप्यते। इसलिए यहाँ पर ब्रह्मण स्वरूपम, अर्थात जो ब्रह्म का स्वरूप है वो भी उपनिषद में बताया गया है। जो ब्रह्म का स्वरूप है वह ब्रह्म कैसा है उसको इस उपनिषदों में बताया गया है। क्योंकि मूल रूप से जो उपनिषद हैं वो दर्शन विषयक ग्रंथ माने जाते हैं। हमारे जो उपनिषद हैं वो दार्शनिक ग्रंथ माने जाते हैं। और दर्शन का विषय ही यह होता है कि जीव किसको कहते हैं, जगत किसको कहते हैं और ब्रह्म किसको कहते हैं, और आत्मादि विषय ज्ञान के बारे में यह चिंतन करता है। इसलिए उपनिषदों में ब्रह्मण स्वरूपम, उस ब्रह्म का स्वरूप, तद प्राप्ति उपायस्य, उसकी प्राप्ति के उपाय, और जीवस्य, जीव का और जगत का वर्णन आत्मादि विषयाणाम सविस्तरणम वर्णम उपनिषदि प्राप्यते। और आत्मादि विषयों का आत्मा क्या है इत्यादि विषयों का वर्णन भी हमें उपनिषदों में प्राप्त होता है। तो अत्र केवलम दार्शनिक विषयाणाम चिंतनम वर्तते। तो उपनिषद में मुख्य रूप से दार्शनिक विषयों का ही चिंतन होता है, जैसा कि मैंने पूर्व में भी आपको अवगत कराया कि यह जो है इसमें दार्शनिक विषयों का चिंतन होता है। यथा जैसे आत्मा, ब्रह्म, जीव, जगतादय पदार्थाः अत्र विशेषेण प्रतिष्ठापिताः सन्ति। जैसे ब्रह्म है, जीव है, जगत आदि है और पदार्थ हैं संसार के, तो इनको यहाँ पर विशेष रूप से इनकी प्रतिष्ठा की गई है, इनको यहाँ पर पहचानने का प्रयास किया गया है। जैसे आत्मा के बारे में कहा गया कठोपनिषद में कि अजो नित्यः शाश्वतोऽयं पुराणो न हन्यते हन्यमाने शरीरे। अर्थात आत्मा जो है अजः नित्यः शाश्वतः अयम पुराणो। अयम आत्मा अजः, आत्मा अज है, अमर है, नित्य है, शाश्वत है और यह पुराण है, अर्थात बहुत पुरातन है। तो न हन्यते हन्यमाने शरीर, और शरीर के नष्ट हो जाने पर भी यह जो शरीर के अंदर जो आत्म तत्व है वह नष्ट नहीं होता है। आत्मा न जजान न मरिष्यति, इस प्रकार से आत्मा के विषय में कहा गया है। और हमारा जो श्रीमद् भगवत गीता है वह भी दार्शनिक ग्रंथों की कोटि में ही आता है और उसमें भी आत्मा के लक्षण के रूप में भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को कहते हैं कि नैनम छिन्दन्ति शस्त्राणि नैनम दहति पावक न चैनम क्लेदयन्त्यापो न शोषयति मारुतः। अर्थात इस आत्मा को नैनम छिन्दन्ति शस्त्राणि, एनम यह आत्मा जो है शस्त्र से काटा नहीं जा सकता, और नैनम दहति पावकः, इस आत्मा को पावक जो अग्नि है वह जला भी नहीं सकती है, और नैनम क्लेदयन्तापः, और इस आत्मा को आपह मने जल, जल इसको गला भी नहीं सकता है, और न शोषयति मारुतः, मारुतः इयम न शोषयति, मारुत जो वायु है इसको सुखा भी नहीं सकती है। इस प्रकार से आत्मा के स्वरूप का वर्णन यहाँ पर किया गया है। उपनिषदाम संज्ञा वेदांत पदेन अपि अवलोक्यते। और सुंदर सी बात यहाँ पर कही गई है उपनिषदों के विषय में कि उपनिषदों को वेदांत पद से भी इसको इंगित किया जाता है, उपनिषद को वेदांत भी कहा जाता है, क्योंकि यह जो उपनिषद हैं वेदस्य अंतः वेदांतः, वेदस्य अन्ते प्रतिपादनात् आसाम उपनिषदाम वेदांत संज्ञापि भवति। वेद के अंत में प्रयोग किए जाने के कारण, जैसे वेद के अंत में कहने का मतलब ये नहीं है कि वेद का बिल्कुल अंतिम वाला जो चैप्टर है या पाठ है या पृष्ठ है उसको वेदांत कहते हैं या उसको उपनिषद कहते हैं, ऐसा अर्थ यहाँ पर नहीं है। इसका अर्थ यह है कि वेद को हम किस रूप में जानते हैं, एक तो संहिता के रूप में जानते हैं, एक ब्राह्मण ग्रंथों के रूप में जानते हैं, और एक हम आरण्यक ग्रंथों के रूप में वेद को जानते हैं, और एक हम उपनिषद के रूप में जानते हैं। तो उपनिषद अंतिम स्थिति है वेदों की। तो इसीलिए अंतिम होने के कारण उपनिषद जो है, वेदों की अंतिम स्थिति है। और जो जैसे जैसे ग्रंथ में परिष्कृत होता है ग्रंथ और उसमें बहुत सारी चीज़ें जुड़ते रहती हैं और बहुत उसमें परिष्कार होता है तो वो, वो उतना ही ज़्यादा प्रमाणिक हो जाता है। जैसे व्याकरण में भी कहा गया है उत्तर उत्तर मुनि नाम प्रामाण्यम। जैसे उत्तर उत्तर मुनियों के द्वारा कही गई जो बात है और भी अधिक प्रामाणिक होती है। जैसे महर्षि पाणिनि ने जो अष्टाध्यायी लिखी उस पर आचार्य कात्यायन ने वार्तिक लिखे। तो जो वो वार्तिक हैं वो प्रामाणिक है। और उसके बाद उस अष्टाध्यायी पर महर्षि पतंजलि ने महाभाष्य लिखा, वो और भी ज़्यादा प्रामाणिक माना जाता है। इसलिए उत्तर उत्तर मुनि नाम प्रामाण्यम, उसी प्रकार से वेद भी प्रामाणिक है और वेद के साथ साथ ब्राह्मण ग्रंथ भी अतिशय प्रामाणिक है और आरण्य ग्रंथ भी प्रामाणिक है और उसकी भी पराकाष्ठा जो है दर्शन के रूप में, दार्शनिक ग्रंथों के रूप में, उपनिषद के रूप में प्रकट होती है। इसलिए वेद का एक अंतिम सार तत्व होने के कारण इन उपनिषदों को वेदांत भी कहते हैं। रहस्य विद्या नामना अपि आसाम उपनिषदाम ग्रहणम भवती। तो इन उपनिषदों को रहस्य विद्या के नाम से भी हम लोग जानते हैं। क्योंकि रहस्य विद्या इन्हें क्यों कहा गया? क्योंकि जब शिष्य गुरु के समीप में बैठ करके जब उसका अध्ययन करता है और जब वो शिष्य यदि जिज्ञासु है, यदि उस शिष्य को लालसा है अध्ययन की और पढ़ने की लालसा है तो गुरु के पास जो भी गोपनीय से गोपनीय ज्ञान होता है, वह गुरु उसे जो है वो प्रदान कर देता है शिष्य को। इसलिए जो रहस्यात्मक ज्ञान है वह उसे प्रदान कर देता है। कहा भी गया है कि अभक्ते नैव दातव्यम गोपितम रक्ष पार्वती। भगवान शंकर पार्वती से कहते हैं कि अरे हे पार्वती, ये गोपनीय कुछ ज्ञान है वो मैं तुम्हें प्रदान कर रहा हूँ तो तुम इसे अभक्त को मत देना और भक्ताय ददातु, भक्त के लिए तुम इसको प्रदान कर देना। अर्थात भक्त कहने का मतलब है जो जिज्ञासु हो और उसको जानने की इच्छा करता हो, उस ज्ञान का आदर करता हो, उसका सम्मान करता हो। और अभक्त कहने से यहाँ पर तात्पर्य है जो जिज्ञासु न हो और ज्ञान प्राप्ति के प्रति जिसके अंदर लालसा न हो, उसको अभक्त कहा गया है। तो इसी प्रकार से जब जिज्ञासु जो शिष्य है, वह गुरु के समीप में बैठता है तो गुरु एक प्रकार से जो भी उसके अंदर जो रहस्यपूर्ण जो विद्या होती है, जो भी उसके पास गुरु के पास ज्ञान होता है, वो उसको प्रदान कर देता है। इसलिए उपनिषदों में भी ऐसा ही रहा कि अधिकारी शिष्य जब उन्हें प्राप्त हो गए तो उस अधिकारी शिष्य को गुरुओं ने रहस्यात्मक विद्या पढ़ाई और इस ज्ञान को प्रदान किया। इसलिए इनको रहस्य विद्या के नाम से भी उपनिषदों को जाना जाता है। आइए उपनिषदाम महत्वम विषय किंचित चर्चा कुर्मः। महत्व के विषय में थोड़ी चर्चा कर लेते हैं। भारतीय दर्शन साहित्य त्रयः प्रस्थान ग्रंथाः प्रसिद्धा सन्ति। जो हमारा भारतीय दर्शन है तो उसके अंतर्गत तीन प्रस्थान ग्रंथ हैं। बहुत ही प्रामाणिक दार्शनिक तीन ग्रंथ माने जाते हैं। सबसे पहले उपनिषद, फिर गीता, फिर ब्रह्मसूत्र। तो भारतीय विचार शास्त्र से श्रेष्ठोपजीव्य ग्रंथत्वात् उपनिषद प्रस्थान त्रय्याम आद्यत्वेन गृह्यन्ते। जो उपनिषद ग्रंथ हैं, वो भारतीय विचार शास्त्र में श्रेष्ठ उपजीव्य का यह काम करेंगे। इसके लिए प्रस्थान त्रयी में सबसे पहले उपनिषदों को ग्रहण किया गया है। श्रीमद् भगवत गीता च द्वितीय प्रस्थानम। और जो श्रीमद् भगवत गीता है, वो द्वितीय प्रस्थान के रूप में उसको ग्रहण किया गया है। और उसके बाद आसु उपनिषत्सु ब्राह्मण परमात्मन स्वरूपम विविध कथाम व्याजेन। और उसके बाद में यहाँ पर तृतीय प्रस्थान ग्रंथ के रूप में महर्षि बादरायण प्रणीत ब्रह्म सूत्र को यहाँ पर लिया गया है। जो महर्षि बादरायण प्रणीत जो ब्रह्म सूत्र है, उसको तृतीय ग्रंथ के रूप में लिया गया है। तो आप ही विचार करें कि उपनिषदों का कितना महत्व है भारतीय दर्शन शास्त्र में, कि जिससे कि प्रस्थान त्रयी ग्रंथों में प्रमुख रूप से जो प्रस्थान त्रयी तीन ग्रंथ माने हैं प्रस्थान त्रयी के रूप में, उनमें सबसे पहले उपनिषद को लिया गया, फिर भगवत गीता को लिया गया, फिर महर्षि वेदव्यास के द्वारा जो प्रणीत है, ऐसा वो ब्रह्म सूत्र जहाँ से अथा तो ब्रह्म जिज्ञासा से जो प्रारंभ होता है, ऐसे उस ब्रह्म सूत्र को वहाँ पर लिया गया है। अब कहते हैं कि आसु उपनिषत्सु ब्रह्मण परमात्मन स्वरूपम विविध कथा व्याजेन मनोहरेण उपदेशेन च प्रकटितम अस्ति। और यह उपनिषद कितने सरल से सरलतम भाषा में बनाए गए हैं, क्योंकि इन उपनिषदों में जो परमात्मा है, जो ब्रह्म है, उसके विविध स्वरूपों का यहाँ पर वर्णन किया गया है और मनोहर रूपों से उसको बताया गया है। संसारस्य क्षणभंगुरत्वम ईश्वरस्य नित्यत्वम सर्वत्र विराजते। और संसार का जो क्षणभंगुरत्व है, अर्थात जो क्षणभंगुर या संसार है, इसका क्षणभंगुरत्व कैसे है, यह कैसे नष्ट हो जाता है, और ईश्वर का नित्यत्व, ईश्वर नित्य है, उसके विषय में बहुत सारी चर्चाएँ की गई हैं। जैसे नेह नानास्ति किंचन, अर्थात ईश्वर से अन्यत्र और कुछ भी नहीं, ब्रह्म से अन्यत्र और कुछ भी नहीं। और दूसरे वाक्य में कहते हैं ब्रह्म सत्यम जगन मिथ्या, तो ब्रह्म सत्य है, जगत मिथ्या है, इत्यादि रूपों से इसको यहाँ पर लिया गया है। और उसके बाद इन उपनिषदों में बड़ी सुंदर सी बातें कही गई हैं। श्रेय प्रेय संज्ञाभ्याम निष्काम सकामाभ्याम च बहुविधानि तत्वानि उपदिष्टानि सन्ति। और यहाँ पर श्रेय और प्रेय संज्ञा दे करके निष्काम और सकाम के बारे में बताया गया है कि जो निष्काम है वह किस प्रकार से श्रेय मार्ग को अपनाता है और जो सकाम व्यक्ति है वह किस प्रकार से प्रेय मार्ग को अपनाता है। और येन जीवानाम प्रवृत्ति ब्रह्म विषयिणी भवेतः, ब्रह्म और श्रेय मार्ग को अपना करके उसका कल्याण कैसे है, प्रेय मार्ग में किस प्रकार से वह जाता है, ये सारी बातें यहाँ पर कही गई हैं। जैसे कठोपनिषद में कहा गया है कि श्रेयश्च प्रेयश्च मनुष्यमेतः तौ संपरेत्य विविनक्ति धीरः श्रेयो ही धीरोभिप्रेयसो वृणीते, प्रेयो मंदो योगक्षेमात् वृणीते। तो श्रेयश्च प्रेयश्च मनुष्य में मनुष्य के लिए दो यहाँ पर मार्ग बताए, एक श्रेय का मार्ग है और प्रेय का मार्ग है। तो संपरत्य विविनक्ति धीर, और जो धीर व्यक्ति है, श्रेयो ही धीरो, धीर अभिप्रेयसो वृणीते। जो धीर है वह श्रेय मार्ग को अपनाता है, अर्थात कल्याण के मार्ग को अपनाता है। और प्रेय मार्ग में जो है बहुत सारे साधन हैं, बहुत सारे उपभोग हैं। तो इसी बात को यहाँ पर कठोपनिषद में कहा गया है, जिस समय नचिकेता और यम का संवाद चल रहा है और नचिकेता अपने पिता के द्वारा शापित होकर के यमलोक में पहुँच गए हैं और वहाँ पर यमलोक में जाकर के यम के साथ में उनकी वार्तालाप चल रही है और यम ने कहा कि भाई तुम कौन सा मार्ग चाहोगे, श्रेय मार्ग को चाहोगे या प्रेय मार्ग को चाहोगे? क्योंकि प्रेय मार्ग में बहुत सारे भोग वस्तुएँ हैं, पदार्थ हैं और श्रेय मार्ग में तुम्हें कुछ भी नहीं मिलेगा। लेकिन नचिकेता जो धीर व्यक्ति है, जो श्रेष्ठ है, जो ज्ञानी है, इसलिए यह श्रेय मार्ग को ही अपनाता है और श्रेय मार्ग की ही यहाँ पर बहुत सारी बढ़ाई की गई है। तो इस प्रकार से उपनिषद संख्या विवेचन क्रमे किंचित उच्यते। अब आइए उपनिषदों की संख्या के क्रम में थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं कि उपनिषद कितने हैं। तो एतासाम उपनिषदाम संख्या विषय मुक्ति को उपनिषदि एवं उक्ति। ही मुक्ति को उपनिषद में कहा गया है कि सर्वोपनिषदाम मध्ये सारम अष्टोत्तरम शतम सकृत श्रवण मात्रेण सर्वाघोघ निकृंतनम। तो सभी उपनिषदों के मध्य में सारम अष्टोत्तरम शतम 108 उपनिषदों को प्रमुख माना है। इसका अर्थ क्या है कि बहुत सारे उपनिषद होंगे, उसमें से मुक्ति को उपनिषद में कहा गया है कि 108 उपनिषद जो हैं वह प्रमुख रूप से हैं। अब 108 उपनिषद हैं तो इसमें से किस ग्रंथ के, किस वेद से कितने उपनिषदों का निर्माण हुआ, आइए इसको देखते हैं। दस उपनिषद ऋग्वेदेन संबद्धा। जो दस उपनिषद हैं वो ऋग्वेद से संबंधित हैं और एकोन विंशति ही शुक्ल यजुर्वेदेन संबद्धा। जो 19 उपनिषद हैं वो शुक्ल यजुर्वेद से संबंधित हैं और द्वात्रिंशत् कृष्ण यजुर्वेदेन संबद्धा। और जो बत्तीस उपनिषद हैं, द्वात्रिंशत उपनिषद हैं, वह कृष्ण यजुर्वेद से संबंधित है और षोडश संख्यका सामवेदेन संबद्धा। और सोलह उपनिषद जो हैं वो सामवेद से संबंधित हैं और एक त्रिंशच्च अथर्ववेदेन साकम संबद्धा। और इकतीस जो उपनिषद हैं वह अथर्ववेद से संबंधित हैं। इसीलिए एवं प्रकारेण अष्टोत्तर शत संख्यका उपनिषद भवन्ति। इस प्रकार से जो उपनिषद हैं 108 वो बन जाते हैं। एतासु अपि याश्च प्रधान भूता सन्ति तासाम नामानि दीयन्ते। अब आगे देखते हैं कि इनमें से जो प्रमुख हैं उनके नाम यहाँ पर हम चर्चा कर लेते हैं।
ऋग्वेदस्य ऐतरेय कौशिकी इति द्वे। ऋग्वेद के दो उपनिषद प्रमुख माने जाते हैं, ऐतरेय उपनिषद और कौशितकी उपनिषद। शुक्ल यजुर्वेद के भी दो उपनिषद बड़े प्रमुख माने जाते हैं, ईशावास्योपनिषद और बृहदारण्यकोपनिषद। उसके बाद में कृष्ण यजुर्वेद के भी तैत्तिरीय उपनिषद, महानारायण उपनिषद, कठोपनिषद, श्वेताश्वतरोपनिषद और मैत्रायणी उपनिषद, ये उपनिषद कृष्ण यजुर्वेद के बड़े ही प्रमुख माने जाते हैं। सामवेदस्य छांदोग्य केनोपनिषदौ द्वौ। तो सामवेद के भी दो उपनिषद माने जाते हैं, छांदोग्य उपनिषद और केनोपनिषद। और अथर्वेद के भी तीन उपनिषद बड़े प्रमुख हैं, मुंडक, मांडूक्य और प्रश्न उपनिषद। तो इस प्रकार से यह प्रमुख उपनिषदों की हमने चर्चा की है और आने वाली श्रृंखला में भी हम इन उपनिषदों के बारे में चर्चा करते रहेंगे। तो मित्रों, इस चैनल के माध्यम से जो कि आप सुन रहे थे अभी तक, उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय का सामुदायिक रेडियो हेलो हल्द्वानी 91.2 एफएम पर आप इसे सुन रहे थे और आगे भी इसी श्रृंखला में हम लोग इन्हीं उपनिषदों के विषय में चर्चा करेंगे। धन्यवाद।